क्लास में फर्स्ट आने का बेस्ट उपाय?
KSEKOSHISH।
हेलो फ्रेंड्स, आपके CLASS XI के हिस्ट्री सिलेबस में हमने शुरू किया था अति पुरातन समय समय से। उसके बाद हम आए विश्व की पहली सभ्यता मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, फिर रोमन साम्राज्य, उसके बाद इस्लाम का ग्रोथ, उदय और विस्तार, फिर हमने देखा यायावर साम्राज्य, और अब हम पश्चिम यूरोप पे नज़र कर रहे हैं जहाँ कोई पाँचवीं ईस्वी से लेकर, अ, कोई तेरहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं सदी तक सामंतवाद का राज चला। सामंतवाद यानी कि हमने पिछले वीडियो में देखा था, जरा सा याद करो, तीन वर्ग थे। पहला वर्ग पादरी वर्ग, जिनके डिविजन्स देख लो। दूसरा वर्ग था अभिजात वर्ग, जिसमें थे लॉर्ड्स और नाइट्स, और तीसरा वर्ग था कृषक, जिसमें थे स्वतंत्र कृषक और बंधक कृषक या सर्फ्स। अभिजात वर्गों को लगता था कि सामंत प्रथा हमेशा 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 एक ही तरह से चलेगी, अपरिवर्तनीय। पर ऐसा तो कभी होता नहीं है, धीरे-धीरे परिवर्तन आ रहे थे। चलो हम इसको समझते हैं कैसे आए। सबसे पहला परिवर्तन जो आया ये था एनवायरनमेंटल, पर्यावरणीय। कैसे था? फिफ्थ सेंचुरी एडी से लेकर टेंथ सेंचुरी एडी तक जो यूरोप में शीतकाल होता था, विंटर होता था, वो बड़ा लंबा था और ऐसा भयंकर शीत, इतनी बर्फानी कि उसमें कुछ अनाज वगैरह उग नहीं पाता था। तो गर्मी का मौसम छोटा था, उसी में उनको अनाज उगाना पड़ता था, कम अनाज उगता था और ठंड के मारे ना मिट्टी जम जाती थी, तो उसमें वो कुछ भी सब्जी फल कुछ भी उगाना हो बड़ी मुश्किल की बात थी। ग्यारहवीं सदी में फिर से चेंज आया, क्लाइमेट चेंज। अब गर्माहट की मौसम ज़्यादा हो गई, सर्दी कम गर्मी ज़्यादा। गर्मी ज़्यादा होने से फसल उगाने का टाइम बढ़ गया, अधिक से अधिक फसल उगने लगे। मिट्टी भी अच्छी थी क्योंकि पाला नहीं पड़ रहा था उतना, तो अधिक फसल उगने लगे तो लोगों को भोजन सामग्री ज़्यादा मिलने लगा। ज़्यादा भोजन सामग्री मिला तो लोग ज़्यादा जीने लगे। जनसंख्या जैसे बढ़ने लगी, कृषि की डिमांड और बढ़ गई, वन भूमि को काट काट कर कृषि भूमि में परिणत कर रहे थे। ग्यारह शताब्दी से पहले जो भूमि का उपयोग कैसे होता था उसको भी देखते थे। उसका जो हल होता था ना, बड़ा ही साधारण सा लकड़ी का हल होता था और दो बैल होते थे, वो हल चलाते थे। यह हल पृथ्वी में ज़्यादा डीप नहीं जा सकती थी, तो सरफेस पे ही मिट्टी को उखाड़ती थी। तो कई बार तो ऐसा होता था कि हाथ से मिट्टी को निकालना पड़ता था कि अंदर की जो उपजाऊ मिट्टी है वो बाहर निकल के आए। साथ ही साथ जो भूमि का उपयोग था, वो लोग ना भूमि को दो हिस्सों में बांट लेते थे। एक हिस्से को परती रख देते थे, दूसरे हिस्से में गेहूं लगाते थे। गेहूं कट जाता था, ये परती हो जाता था, दूसरे में बाजरा लगाते थे। पर इससे ना कोई भी फसल बहुत ज़्यादा नहीं होती थी और धीरे-धीरे दोनों की उर्वरता कम हो रही थी। भूमि तो खराब हो रही थी, पर मैनोर में रहने वाले लॉर्ड वो कौन सा सुनने वाले थे, पादरी वर्ग कौन सा सुनने वाले थे, वो तो अपना अनाज का हिस्सा मांगते ही थे, कर मांगते ही थे लोगों से। तो कृषक क्या करते थे, वो प्रत्यक्ष विद्रोह नहीं करते थे, पर जब लॉर्ड के लोग आते थे कि चलो लॉर्ड की भूमि पे काम करो, तो वो कहीं जाके छुप जाते थे और अपने यहाँ जो अनाज होता था उसको भी वो छुपा के रखते थे, कहीं लॉर्ड के लोग आके यहाँ से छीन के ना ले जाए। चरागाह, वन भूमि, इन दोनों को लेकर भी लॉर्ड के साथ उनका खींचातानी चल रहा था उस वक्त। ग्यारह शताब्दी आने से, जैसे मैंने आपको बताया, एक तो क्लाइमेट चेंज हुआ, और नंबर टू क्या हुआ कि भूमि का उपयोग भी बदल गया। सबसे पहले नुकीले लोहे वाले हल आए जो मिट्टी को गंभीरता से खोदते थे और अंदर की पोषक मिट्टी को बाहर निकालते थे और साथ सांचेदार पट्टियाँ, देखो इसको, ये इस तरह से काम करके पट्टियों को, मिट्टी को हिला हिला के आगे पीछे करते थे। तो इससे ज़मीन की उर्वरता बढ़ रही थी। नंबर थ्री, वो जो ज़मीन थी, जो पहले दो हिस्सों में ज़मीन को बांटते थे, अब वो तीन हिस्सों में ज़मीन को बांटने लगे। एक में शीत ऋतु में गेहूं लगाते थे, दूसरे में बसंत ऋतु में मटर, सेम, बाजरा, पशु चारा ऐसी चीज़ें लगाते थे और तीसरी भूमि पड़ती रहती थी। इस तरीके से घुमा घुमा कर वो फसल लगाते थे, जिससे पैदावार बहुत अच्छी हो रही थी। ज़मीन कम थी पर ज़्यादा पैदावार हो रही थी। अब ज़मीन कम होने से कृषक के पास काम भी कम था, तो वो दूसरे काम भी ढूंढ रहे थे। और अब हम देखेंगे एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ जो आर्थिक नीति से देखो, मुद्रा का उपयोग शुरू हुआ। पहले क्या होता था, आप किसान को अगर कुछ खरीदना होता था वो अनाज लेके जाता था, कहता था तुम अनाज लो मुझे बर्तन दे दो, तुम अनाज लो मुझे कपड़े दे दो, इस तरीके से काम चलता था। अब किसान बाजारों में जाकर जो अपना जो एक्स्ट्रा अनाज था वो बड़े-बड़े बाजारों में ले जाकर बेचता था और उसे मिलता था मुद्रा, कॉइन्स, और इसी मुद्रा से वो लॉर्ड के टैक्स भी पे कर देता था। जो भी सामान खरीदना होता था मुद्रा देकर चलता था। तो मुद्रा इकोनॉमी की स्टार्ट हो गई। तो हमने तीन चेंज देखे और इन तीन चेंज का टुगेदर इफेक्ट क्या हुआ? टुगेदर इफेक्ट ये हुआ कि जनसंख्या बढ़ने लगी, जनसंख्या के पास पर्याप्त भोजन थी, उनका हेल्थ भी बेटर होने लगा और फिर लोग व्यापार को काफ़ी प्रोत्साहन देने लगे। जो शहरें रोमन साम्राज्य के उजड़ गई थी वो सब शहरें फिर से फलने फूलने पनपने लगी। हर शहर में एक बड़ा व्यवसाय केंद्र बना, जहाँ पे एक बाजार बना, जहाँ पे लोग अपना सामान ले आते थे और बेचते थे। एक जमाना था जब दस्तकार अपने सामान लेकर एक मैनौर से दूसरे मैनौर, एक गांव से दूसरे गांव जाते थे। अब वो एक ही बाजार में बैठते थे और चारों तरफ से लोग वहां आकर उनसे सामान खरीदते थे। धीरे धीरे ये नगरें बढ़ने लगी और जैसे ये विशाल होती गई वहाँ बड़े-बड़े चर्च, बड़े-बड़े दुर्ग, बड़े-बड़े कासल और जो धनी व्यक्ति थे उन्होंने आलीशान मकान अपना बनाना शुरू कर दिया। ये धनी व्यक्ति जो थे इनकी अब बड़ी रिकॉग्निशन हो रही थी कि किसी भी शहर में जो बड़े व्यापारी थे, जो बड़े साहूकार थे, जो विद्वान लोग थे, इन सब की बड़ी पहचान हो रही थी। हर धनी व्यक्ति चाहता था कि मैं चर्च को कुछ दान दूं ताकि वो चर्च के जो पादरी हैं वो मेरे मेरे लिए प्रार्थना करेंगे। तो चर्चों को इतना दान मिलने लगा कि वो चर्च भी अपने को बहुत बड़ा बनाने लगे। वो छोटे चर्च से वो अब बहुत बड़े कैथीड्रल में कन्वर्ट हो गए। ये देखो पिक्चर कैथीड्रल के, अब देख रहे हो कितना आलीशान है, कितना बड़ा है और कैथीड्रल में कितने खूबसूरत कांच लगे हुए हैं, कितनी अच्छी अच्छी सामान लगे हुए हैं। तो जो अमीर लोग थे वो तो या तो दान करते थे या कुछ वस्तु देते थे और जो गरीब लोग थे वो श्रमदान करते थे। ये कैथीड्रल तो बनने के बाद तीर्थ भूमि बन गए, देश देश से लोग आते थे यहाँ पे तीर्थ करने के लिए। तो कैथीड्रल के चारों तरफ बाजार, सराय खाने इत्यादि सब बनने लगे। तो कैथीड्रल के चारों तरफ ही एक छोटा सा शहर ही बस गया। और जो कामकाजी लोग थे उनका क्या?
पहले तो वो बिखरे बिखरे से रहते थे, अब वो सब श्रेणीबद्ध हो गए। इन श्रेणी का नाम था गिल्ड। जैसे सुनारों का एक गिल्ड, लुहारों का एक गिल्ड। और गिल्ड का काम था, गिल्ड के जो ऑफिसर्स थे उनका काम था कि गिल्ड के जितने मेंबर्स हैं उनकी जो उत्पादकता है, उसकी क्वालिटी, उसकी गुणवत्ता, उसके प्राइसेस, उसकी कहाँ बिक्री करेंगे कहाँ बिक्री नहीं करेंगे, इन सब पर वो नज़र रखते थे। हर बड़े शहर में गिल्ड का एक सभागार होता था और इसमें रेगुलरली सभाएं हुई करती थी। तो गिल्ड कितने प्रकार के होते थे, हर प्रकार के होते थे। ये देखो पिक्चर, ये देखो, ये है गिल्ड दस्ताने बनाने वालों का, ग्लव्स बनाने वालों का, और ये है गिल्ड टोपी बनाने वालों का, और ये गिल्ड, ये तो कैंची बनाने वालों का गिल्ड है, और ये ये तो बेकर्स का गिल्ड है जो ब्रेड बनाते हैं, रोटी बनाते हैं। यहाँ तक कि मछुआरों का भी एक गिल्ड था, देखो जरा। तो हर किस्म के गिल्ड आपको देखने को मिलते थे। तो आप देख रहे हो ना, सारा सिस्टम कैसे धीरे धीरे अनुशासन में आ रहा है, एक डिसिप्लिन तरीके से हो रहा है, और इससे व्यापार को बड़ा फ़ायदा हुआ। सिर्फ यूरोप के लोग ही बाहर व्यापार नहीं करते थे, दूसरे देश से लोग यहाँ व्यापार करने के लिए आते थे। स्कैंडिनेविया के जो उत्तर के देश थे वहाँ से लोग आते थे फर लेकर, जो रोएदार चमड़ा फर लेके आते थे, शिकारी बाज लेके आते थे, और इंग्लैंड से व्यापारी आते थे टिन लेकर यूरोप के देशों में बेचने के लिए। चाइना से लोग आते थे चीनी मिट्टी के बर्तन, सिल्क, ये सारी चीज़ें बेचने के लिए। तो आपको लग रहा होगा ना, ये तो एक फलता फूलता डिस्क्रिप्शन आप दे रहे हो, इसमें सामंतवाद का अवसान कैसे होगा। मैंने इसमें एक चीज़ आपको बताई है जिसको नोट करो। सामंतवाद में तीन वर्ग थे, पादरी, अभिजात वर्ग और कृषक। और अब आप देख रहे हो एक और चौथा वर्ग हुआ है जो है नगरवासी। कामकाजी लोग गिल्ड बन गए, नगर में रह रहे हैं, विद्वान, वकील, साहूकार, ट्रेडर्स, व्यापारी, ये सब शहर में रह रहे हैं, आलीशान मकान बनाकर, बहुत धन लेकर, ये सारे मिलकर उन्होंने एक चौथा वर्ग बनाया जो थे नगरवासी वर्ग। समय बीतता गया। अब हम आ जाते हैं चौदहवीं सदी में। अब देखो क्या हुआ, चौदहवीं सदी में सारा मामला फिर से धीमा पड़ने लगा। नंबर वन, क्लाइमेट चेंज। फिर से क्लाइमेट चेंज हो गया, सर्दी के मौसम बढ़ गई, गर्मी की मौसम कम हो गई, यानी कि कृषि का पैदावार बहुत कम हो गया। और आपको तो याद है सारे वन भूमि काट काट के कृषि भूमि बना दिया गया था, वहाँ की पैदावार इतना कम हो गया। और इधर जनसंख्या इतनी बढ़ गई थी, नगरों में, गांव-गांव में जितनी जनसंख्या, खाने को लोग बहुत और अनाज बहुत कम, रिजल्ट अकाल। दूसरा प्रॉब्लम हुआ आर्थिक, अर्थनैतिक। तब जो सिक्के बनते थे ना, वो चांदी के सिक्के बनते थे और चांदी आता था सर्बिया और ऑस्ट्रिया के माइन से। वहाँ के माइन से उत्पादन होना बहुत कम हो गया। अब सिक्के नहीं है तो फिर व्यापार कैसे होगा? बिना मुद्रा के व्यापार कभी होता है क्या? तो सिक्के को क्या क्या किया जाए? तो मिलावट के सिक्के बनाने पड़े। ये था दूसरा परिवर्तन। और तीसरा परिवर्तन जिसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुआ, उसको देखो। व्यापार के चलते जगह जगह से शिप्स आती थी, जहाज़ें आती थी यूरोप के बंदरगाहों में। जहाज़ में लोग तो आते थे, साथ ही साथ आते थे चूहे, और ये चूहे साथ लेके आए ब्यूबोनिक प्लेग। यूरोप के लोगों ने तो कभी ये देखा ही नहीं था। ये ब्यूबोनिक प्लेग पूरे यूरोप में जो फैला, तीन साल के अंदर यूरोप की 20 परसेंट पॉपुलेशन को ख़त्म कर दिया और एक शताब्दी में यूरोप की पॉपुलेशन को हाफ कर दिया। ये ऐसी भयंकर महामारी फैली। तो इन तीन कारणों से, पर्यावरण, आर्थिक और ये महामारी, इन तीन कारणों से चौदहवीं शताब्दी में यूरोप का हाल बहुत ही ढीला पड़ गया। महामारी से पॉपुलेशन तो बहुत कम हो गई थी। अब जितनी पॉपुलेशन बची थी, कामकाजी लोग जो थे उनकी डिमांड बहुत हो गई, क्योंकि जो लॉर्ड्स थे, मैनोर में थे, जो अभिजात वर्ग शहरों में भी रहने वाले, हर काम के लिए उनको कामकाजी लोगों को बुलाना पड़ता था। पाइप लगाना है जी, नल लगाना है जी, कुछ करना है, सब चीज़ों के लिए ज़रूरत थी। कामकाजी लोगों ने अपनी जो वेतन था उसको 250 परसेंट बढ़ा दिया, ढाई सौ परसेंट बढ़ा दिया। अब जो मैनोर के लॉर्ड थे उनकी तो आदत थी बेगार में काम करवाना, फ्री में काम करवाना, या वेतन दो तो कम कम थोड़ा थोड़ा वेतन दो। वो तो चौंक गए, 250 परसेंट हम कैसे देंगे? तो उन्होंने बड़ी कोशिश की कि पुरानी बेगार प्रथा को लाने के लिए, पुरानी सामंतवाद की जो थी उसको लाने के लिए उन्होंने बड़ी कोशिश की और कृषकों ने जमकर विद्रोह किया, कामकाजी लोगों ने जमकर विद्रोह किया। तो राजा और अभिजात वर्गों ने इस विद्रोह को दमन तो कर दिया, पर वो कृषकों को वैसे बेगार प्रथा में नहीं ला पाए। तो देखो सामंत का फिर रहा क्या? अगर कृषक ही ना काम करेंगे उसके खेत में बेगार, अगर उनके गांव में जो लोग रहते हैं वो उसके लिए बेगार काम नहीं करेंगे, तो सामंत अपना फूलेगा फलेगा कैसे? उसको अगर 250 परसेंट वेतन देना पड़ा तब तो वो गया काम से। और थोड़ा समय बीता, अब हम आ जाते हैं पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में। अब जो राजा थे यूरोप के अलग-अलग देशों के राजा, वो भी ना सामंत के हाथ में नहीं रहना चाहते थे। सामंत हमारे लिए टैक्स लाएगा, सामंत हमारे लिए युद्ध करेगा, तो सामंत का तो इंपॉर्टेंस बहुत बढ़ रहा था। राजा चाहते थे इतना पावर मैं सामंत को नहीं दूंगा, तो राजा ने, राजाओं ने कुछ काम किया। नंबर वन, उन्होंने अपनी सेना बनाई। तो वो सामंत जो कृषक सेना बनाते थे या नाइट्स बनाते, राजा ने वो नहीं रखा, उन्होंने अपनी अंडर एक सुगठित सुशासित सेना बनाया। नंबर टू, राजाओं ने क्या किया कि वो कृषक से डायरेक्टली टैक्स लेने लगे। कृषक कहता है मैं राजा को डायरेक्टली टैक्स देता हूँ, सामंत आपको मैं क्यों टैक्स दूँ? और नंबर थ्री, राजा ने एक बहुत बड़ी ब्यूरोक्रेसी, एक नौकरशाही का स्थापना की। ये नौकरशाही पूरे राज्य में फैलकर राजा का नाम से प्रशासन करते थे। तो सामंतों का तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी। सामंतों ने देखा अरे हम तो कहीं पे नहीं रहेंगे, हमारा क्या होगा। उन्होंने खूब प्रोटेस्ट किया पर उनकी कुछ नहीं चली। फिर उन्होंने देखा कि आज का जो समाज है इसका केंद्र बिंदु है राज दरबार, और राज दरबार में जिन लोगों को अच्छे अच्छे पोजीशन मिले हुए हैं, प्रशासनिक पोजीशन, एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन, वो ही ऊंचे ऊपर तरफ जा रहे हैं। तो वो गए राजा के पास और उन्होंने कहा हम आपके वफादार हैं, आप हमें प्रशासनिक पोजीशन दीजिए, और इस तरीके से उन्होंने अपना पोजीशन ले लिया। राज दरबार में केवल पुराने सामंत ही आके नहीं बैठे, जो गैर सामंत थे, जो गैर जागीरदार थे, वो भी आने लगे। कैसे? जैसे धनी व्यापारी, जो धनी साहूकार, ऐसे लोग भी राज दरबार में बैठते थे और इनकी बड़ी अहमियत थी क्योंकि राजा को सेना को वेतन देना पड़ता था, तो इनसे राजा कर्ज लेते थे और सेना को वेतन देते थे। तो आप देख रहे हो कि राज दरबार का भी जो कैरेक्टर था वो चेंज होता गया। जैसे जैसे वो चेंज होता गया, प्रशासनिक लोगों ने कहा कि हमारा काम क्या है, हमारा रोल क्या है, राजा को गाइड करना, राजा को एडवाइस करना, राजा को डिसीजन लेने में सहायता करना। तो इंग्लैंड में बना पार्लियामेंट और फ्रांस में बना एटैट्स जनरल। पर राजा क्यों अपना पावर इनके साथ शेयर करना चाहेंगे? बिल्कुल नहीं चाहते थे। फ्रांस में तो सालों उन्होंने टैक्स जनरल असेंबली को बुलाया ही नहीं, अपने आप ही डिसीजन लेते थे, अपने आप ही टैक्स डाल देते थे। और इंग्लैंड में भी वही हाल था, राजा चार्ल्स वन ने 11 साल तक पार्लियामेंट को बुलाया ही नहीं, पार्लियामेंट की एक भी सिटिंग नहीं हुई। और जब फाइनली सिटिंग हुई तब आप तो जानते ही हो क्या हुआ, फ्रांस में हुआ फ्रेंच रेवोल्यूशन, राजा लुई सिक्सटीन्थ का गला कट गया। और इंग्लैंड में जब चार्ल्स वन ने पार्लियामेंट को बुलाया, पार्लियामेंट में उनको डिपोज कर दिया और उनका भी कत्लेआम हो गया। और इस तरह सामंतवाद का अवसान हुआ। तो मेरे दोस्तों, जैसे मैं आपसे कहती हूँ, इतिहास को कहानी की तरह देखो। पिछले वीडियो में आप, मैंने आपको तीन वर्गों के बारे में बताया था और आज मैंने आपको बताया इनका उत्थान कैसे हुआ और इनका पतन कैसे हुआ, और इसके जो फैक्टर्स थे, एनवायरमेंटल फैक्टर्स, इकोनॉमिक फैक्टर्स और सोशल फैक्टर्स, इन तीनों के बारे में मैंने आपको बताया। तो आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, सारांश को भी देखो, वीडियो को एक बार अच्छी तरह से देख लो, उसके बाद आप चैप्टर को पढ़ो, पूरा क्लियर हो जाएगा। और फिर आप अपने शब्दों में आंसर लिखना, बढ़िया से बढ़िया नंबर आपको पक्का मिलने वाला है। और आप हमारे साथ इन सब सोशल मीडिया पे जुड़ गए हो ना, क्योंकि इस पर हम डेली एक मोटिवेशनल पोस्ट डालते हैं। आपको अच्छा लगा, हमें तो कितना ही अच्छा लगेगा। Thanks for watching.
KseKoshish.